हेलो अबिरवन कैसे हैं आपनों वाई हुट के आपनों बहुत अच्छी होंगे प्रेगनेंसी में 25 बात जरूर याद रखें क्योंकि जब भी आपकी प्रेगनेंसी जो है कन्फरम होती है तो पती पतनी को तो खुसी होती होती है साथ में पूरे परवार को भी बहुत ज़दा खुसी होती है कि उनके घर में 99 अमान आने वाला है लेकिन प्रेगनेंसी की बाद हर महिला के जिवन पूरी तरह से बदल जाता है उसकी जिन्दी पहले से ज़्यादा खुशरत हो जाती है प्रेगनेंसी की दौरान आपको कुछ खास चीज़ों का ध्यान अखना जरूरी है क्योंकि आप एक छोटी सी लापरवाई और आपके सिसु के लिए खतरना सावित हो सकता है आपको अपने खान पान पर ध्यान देना चाहिए कि आप दिन भर में क्या खा रही है क्या पी रही है आप जो भी खाती पीती है ये आप अपने सिसु के लिए फाइदमन है या नहीं है नुकसान दायक है ये सब पता होना बहुत जरूरी है आप कितने वज़े सोती हैं कितने वज़े उठती हैं सुभा में व्याम करती हैं ये नहीं तो कितना समय तक कौन से व्याम करती हैं ये सारी डिटेल्स में बात पता होना बहुत जरूरी है दिन भर में कितने समय तक बैठती हैं कितने समय त कोई परशानी होने पर उसमें से बात करना चाहिए अपनी प्रेगेंसी की चार्ज करवाते रहना चाहिए ठीक है साथी साथ देखिए आज की वीडियो में हम कुछ 25 जो है सबसे जरूरी इंपॉर्टिंट कोश्चन जो है मतलब आपको पता चल जाएगा कि आपको कौन से काम करने हैं और कौन से नहीं कारने है ठीक है सबसे पहले बात करते हैं के पाणि पानि जो है आपको और दिक मातरह में पीना है दिन भर में कम से कम तीन से चार लिटर पानी और एक से दो ग्लास जूस पी सकती है ठीक है ऐसा करने से सरी में मौझूद भी सहले पता सरी से बढ़ा निकल जाते हैं आप चाहें तो सब्था में एक बात नार येल पानी भी पी सकती है ठीक है दूसरा आपको देखे ज्यादा फाइवरली क्योंकि इस से गयہ से कपज होने का खत्रा नहीं होता है चीसरा हरिपतिदार वाली सबघेंशियां कहिए बाकी लोग को भी बहुत ज़़ादा होती है उससे कई ज्यादा महिलाओं केलिए भी बहुत जरूरी होता है दो उच्छान दही और घी जरूरी होता है कि pregnancy के दोरान सिल्सु के विकास के लिए protein और calcium की जरूरत होती है इसलिए महिलाओं को अपने आहर में सभी dairy product को भी सामिल करना चाहिए साथ-साथ फल और उनके रस का सेवन करें ताजिफ फल और उनका रस भी pregnancy में काफी फाइदबन होता है सेव, तरबू, संत्रा, नासपाती और इनका रस को भी सेवन में लगा जाता है जिससे की लेकिन कुछ फल ऐसे भी होते हैं जिससे की पपीता, अननास और अंगूर से परेच करना चाहिए आपको यह बिल्कुल भी नहीं खाना चाहिए क्योंकि इसका असर सिसू पर काफ़ खराब होता है आप सूखे मेवा खा सकती है, सूखे मेवा से प्रग्यंसी में काफी हद तक आहार मिलता है बादाम, अकरोड का जो को अपने आहार में सामिल कर सकते हैं में कई तरह के विटामिन, कैलोरी, फाइबर और ओमेगा-3 फैटी आसिड होता है जिसकी जुरुत मा और सिसू दोनों को होती है इसके लवा आप अंडे खा सकते हैं, अंडा काफी पोस्टिक होता है अंडे में प्रोटीन, और कोलीन, बायोटीन, कोलेस्टोल, विटेमिन डी और एंटी अक्सीडन भड़कूर मातरा में होता है इसलिए यह भी प्रेग्नन पहलाओ के लिए काफी फाइदबन होता है साथी आप साबुत तनाज का सेबन करें साबुत तनाज जैसे की ओड, सुभूरे, चावल और किनोवा को भी अपने आर में सामिल कर सकती है इन में भाई मातरा में कैलोरी होती है यह सिसू और मादोनों के लिए फाइदबन होता है अगर आप मासारी हैं तो बिना वसा वाला मास्ट खा सकती है इसके लावर देखिए अपने मन को मताविद अपने मन मताविद आपको कोई भी जैसे दबा वगेरा का सेबन नहीं करना है प्रेग्नेंसी से जोड़ी उनी दबाओं को उसी मातरा में खाएं जैसा कि आपकी डॉक्टर ने कहा है अपने मन से किसी भी तरह की कोई भी दवा नहीं खानी है किकि समय समय पर अपनी प्रेग्नेंसी की जाच करवाते रहें साथी कैफेन से आपको दूर रहना है अगर आपको ज़्यादा काफी चाय या फिर चॉकलेट खाना पसंद है तो प्रेग्नेंसी की दौरान इन सभी चीजों के अधिक मात्रा का सेवन ना करें जादा कैफेन की बज़े से गरपात का खतर बढ़ जाता है इसलिए इन सभी चीजों का सेवन प्रेग्नेंसी की दौरान ना करें इसके लगातार सेवन से जन्म के समय सिसु का बजन कम होने की समस्या भी गई बार देखी जाती है इसलिए प्रेग्रेंसी के दोरान कैफिन का से इस्तमाल से बचना चाहिए जादा बहतर रहता है इसके लाबा आप सराप से दूर रहें वैसे तो किसी प्रकार का नसा हर इंसान के लिए आनिकारक होता है लेकिन प्रेग्रेंट महिलाओं को सराप के साथ ही दूसरी नसीली चीज़ों से भी दूर रहना चाहिए नसर करने का असर सिसू के सारे रिकॉर्मान सी विकास पर पढ़ता है जिसकी वज़े से सिसू का पूर्ण रूप से विकास नहीं हो पाता है और कई बार गर्बात भी हो जाता है साथी साथ आपको कच्छा पपीता और अननास का सेवन नहीं करना है प्रेग्नेंसी के दोरान कच्चे पपीते का सेवन करने से बचना चाहिए कच्चे पपीता में एक केमिकल पाया जाता है जिसकी वज़े से गर्ब में पलने वाले से सुखो काफी नुकसान हो सकता है तो यह इसके सेवन से बचना चाहिए साथी साथ आप मचली से बचे वैसे तो प्रेगनेसी में मचली का सेवन सही होता है लेकिन उच पारे बाली मचली का जो आहार है सामिल नहीं करना चाहिए इसके लाबा अंकुरित पधार्थ नहीं खाने चाहिए आपको प्रेग्नेसी के दौरान कच्छे मास का सेवर नहीं करना चाहिए हलकी फुलकी स्ट्रेशिंग करें आपको स्ट्रेशिंग करने से सरीर में लचीला पनाता है जिसकी वज़े से डिलीवरी के समय आपको बहुत कम दर्द का सामना करना पड़ता है प्रेग्नेसी के दुरान स्ट्रेचिंग करने से कापकी फायदा होता है या सरीर में सरीर को फैलेक्पिन बनाने के जो साथ साथ आपका तनाब भी जो है वो कम करता है स्ट्रेचिंग करने से समय एक पोजिशन से भी कम से कम 20-30 सेकंड तक रहे इसके लाब ध्यान रखे कि स्ट्रेचिंग करने के बाद आपके सरीर पर धीरे धीरे दवाब बनना चाहिए अगर किसी भी स्ट्रेचिंग के दोरान आपके सरीर पर जादर दवाब बनने लगे तो फिर दर्द होने लगे तो आपको स्ट्रेचिंग को बंद कर देना चाहिए ध्यान रखे कि आप कोई भी स्टेचिंग जबर्जस्ति ना करें ऐसा करने से आपको आपके सिसूप को परशानी हो सकती है इसके लावा आप रोज पैदल चरें टेहलें लेक लिस्टिंग करें और फिटनेस वाक के साथ साथ कुई करें और स्विमिंग भी कर सकते हैं इसके भी सर्फब्देंग लिए आप कीकल बियाम कर सकती है जो की आपने सिर्म की ज़ादा फ्यादेदरыл के ब्लब् लाइक शेर फॉलो सेस्क्राइब जरू करें मिलते हैं नेस्ट वीडियो में तब चाहिए